हेलो गाइज विल्कम डू माई चैनल तो आज फिर एक कटर बनाए गाईज वो कटर बहुत ही पावरफुल है और वो लोई को आराम से कट देता है गाईज तो देखते देखे आप वीडियो में आगे वीडियो अगर अच्छी लगती ही तो वीडियो को लाइक करें शेर करें अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके विल्ल आइकन को जरू दबाए अगली वीडियो की नोटिपिकेशन आपको मिल जाएंगी मैं हूप प्रमोद और आप देख रहे हैं समर्ता टेक्निकल तो चेले वीडियो शुरू करते तो सबसे पहले आपको एक ट्वे लोट की मोटर चाहिए गाइस और ये कटर का पत्ता चाहिए जो की हाड़वेर के शॉप पर आपको 20 रुपे तक मिल जाएंगा गाइस ब्लैक कलर का गेर ले आए गाइस मेंने और उसे यमसिल के साथ पत्ते को फिट कर रहा हूँ गाइस में को भी कुछ ऐसा ही यूज करना पड़ेंगा जो की मोटर को भी फिट हो जाए और पत्ते को भी बड़ी आराम से फिट हो जाए गाइस ये पावर फूर कुलर भी मैंने घर पे ही बनाया है आपको देखना है तो डिस्क्रिप्चन में लिंक दिए जाके वीडियो देख लिए ना गाइस तो पत्ते को फिट करते हैं मोटर से मोटर का गेर था जो कि मैंने उपर से लगा कर उसे फिट कर दिया गाइस ये 12V का अडप्टर है गाइस मेरे पास इसे मैं अभी सेल्पी स्टिक के उपर लगबाने वाला हूँ मैं खरब सेल्पी स्टिक यूज़ कर रहा हूँ आपके पास सेल्पी स्टिक नहीं है तो आप पाइप या खुछ भी आप यूज़ कर सकते स्वीच का करें करें कर दिया मैंने स्वीच कहीं है चाली गाइच उसके बाद जो उसको टेप से जो कनेक्शन इसको डगुन और मोटर को स्टिक के उपर फिटिंग कर देंगे मेरे पास बेल्ट है तो मैं बेल्ट के उँससे ही फीटिंग कर रहा हूँ आप फेमिकिक से या यंशिल से भी फिटिंग कर सकते हैं गाइज यह कटर हाथ पे न लग जाए इसकी सेप्टी के लिए हम जो बॉक्स काट कर उसे उपर का राउंड शेप बना देंगे गाइज आपको भी सेप्टी के लिए ये कवच बनाना ही पड़ेंगा गाइज क्योंकि हाथ पे न लग जाए प्रेड़ी है गाइज हमारा कटर तो अभी एक लोहे का खिला लिया है मैंने गाइज जो कि उसे काट रहा हूं में देख सकते हैं चिंगारिया भी निकल रही है कट गया गाइज देख सकते हैं आप देखिए गाइज इसके दो तुकडे वीडियो पसंद आती तो वीडियो को लाइक करें शेर करें अगर आप हमार चैनल पर नए तो सब्स्राइब करके बिल आइकन को ज़रू दबाए अगले वीडियो को नोटिफिक्शन आपको मिल ज